नमस्कार, आप देख रहे हैं Bhavyashri News और मैं हूं आपके साथ आदित्य। जीके के इस एपिसोड में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है कि इस एपिसोड में हम आपके लिए ऐसा quiz GK सेलेक्ट करते हैं, यानी कि इस वीडियो में हम ऐसा samany gyaan परोसते हैं जो बिल्कुल हर एग्जाम के लिए जो है बिल्कुल यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट quiz GK होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल आप यहाँ पे देख सकते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में लौटा दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में लौटा दी थी? ऑप्शन चार है, ए बंगाल विभाजन, बी जालियांवाला बाग हत्याकांड, सी लाला लाजपत राय की मौत और डी गोरे काले की भेदभाव। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जालियांवाला बाग हत्याकांड। रविंद्रनाथ टैगोर जो है उन्होंने जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में जो है उनको जो नाइटहुड की उपाधि दी गई थी उसे उन्होंने क्या किया था, लौटा दिया था। अच्छा, इस क्वेश्चन से यहाँ पे कुछ फैक्ट निकल कर आता है, वो फैक्ट आप समझ लीजिए। रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि किसने दी थी? तो ब्रिटिश सरकार ने दी थी। ठीक है, कई बार ये पूछा भी जा सकता है कि रविंद्रनाथ टैगोर को नाइट उपाधि, नाइटहुड की उपाधि किसके द्वारा दिया गया था? तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा दिया गया था। अच्छा, एक और फैक्ट आप यहाँ पे समझ लीजिए, जालियांवाला बाग जो हत्याकांड है वो कहाँ पे हुआ था? तो पंजाब के अमृतसर में हुआ था। और कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। चलिए यहाँ पे दूसरा सवाल आप देखिए, किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? चार ऑप्शन है और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि sir Charles Metcalfe. Sir Charles को जो है भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। और जो सर चार्ल्स थे वो 20 मार्च 1835 से, ठीक है, इसको आप चाहे तो लिख भी सकते हैं, सर चार्ल्स जो थे वो 20 मार्च 1835 से 4 मार्च 1936 तक भारत के गवर्नर जनरल थे। ठीक है, ये आपको यहाँ पे याद करके रखिएगा। और बाकी जो है भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? तो वो जो है सर चार्ल्स मेटकाफ को कहा जाता है। चलिए यहाँ पे तीसरा सवाल देखिए, गुलामगिरी नामक पुस्तक किसने लिखी थी? काफी इंपॉर्टेंट ये जीके है। गुलामगिरी नामक पुस्तक किसने लिखी थी? एक बार आप समझ जाएंगे, बिल्कुल जो दोबारा है आपको याद करने की जरूरत नहीं है। तो ऑप्शन ए जो है आचार्य विनोबा भावे, बी दादू दयाल, सी ज्योतिबा फुले और डी ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ज्योतिबा फुले। गुलामगिरी पुस्तक जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो ज्योतिबा फुले के द्वारा लिखा गया। अच्छा, इससे कुछ फैक्ट आप यहाँ पे समझ लीजिए।
गुलामगिरी जो पुस्तक है वो 1873 में लिखा गया था। कब लिखा गया था? 1873 में लिखा गया था। और इस पुस्तक में क्या उल्लेखित किया गया है, किसके बारे में वर्णित किया गया है? तो अमेरिका के दास प्रथा के बारे में उल्लेखित किया गया है, ठीक है। तो ज्योतिबा फुले के द्वारा जो गुलामगिरी पुस्तक लिखी गई है वो 1873 में लिखी गई है और उस पुस्तक में जो है अमेरिका के दास प्रथा का जो है वो उल्लेखित किया गया है। अच्छा, एक और फैक्ट आप यहाँ पे समझ लीजिए, ज्योतिबा फुले कहाँ के रहने वाले थे? महाराष्ट्र के पुणे की रहने वाली थी। चलिए यहाँ पे चौथा सवाल आप देखिए, स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? काफी इजी क्वेश्चन है, शायद आप लोग इसमें जानते भी होंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी जो है वो स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के क्या थे? अध्यक्ष थे। चलिए यहाँ पे पांचवा सवाल देखिए, किस समाजवादी नेता ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था? किस समाजवादी नेता ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था? Option A Minoo Masani, B Jayaprakash Narayan, C Ram Manohar Lohia और डी अच्युत पटवर्धन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि राम मनोहर लोहिया। राम मनोहर लोहिया ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में क्या किया था? हिस्सा लिया था। अच्छा, कुछ फैक्ट आप यहाँ पे समझ लीजिए। सबसे बड़ा जो फैक्ट होता है कि भारत छोड़ो आंदोलन जो है कब चलाया गया था? तो 8 अगस्त 1942 को। ये क्वेश्चन जो है पूछा भी जाता है, कई बार पूछा गया है और याद रखिए ये क्वेश्चन जो है आगे भी पूछा जाएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन कब चलाया गया था? तो 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा आरंभ किया गया था, ठीक है। कब आरंभ किया गया था? तो 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन जो है आरंभ किया गया था। अच्छा, इस एक, एक और फैक्ट आप यहाँ पे समझ लीजिए, राम मनोहर जो लोहिया है इनका जो जन्म है 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के अकबरपुर में हुआ था, ठीक है। राम मनोहर लोहिया कहाँ के रहने वाले हैं? तो उत्तर प्रदेश के अकबरपुर के रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे छठा सवाल देखिए, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ? कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ? Option A Delhi, B Karachi, C Lahore और डी कलकत्ता। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि लाहौर के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव क्या हुआ था? पारित हुआ था। अच्छा, ये कब पारित हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, 1929, उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को जो क्या किया गया था उसके प्रस्ताव को पारित किया गया था। एक और फैक्ट आप यहाँ पे समझ लीजिए, उन्नीस सौ उनतीस में जो लाहौर में कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, इसी अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था, ठीक है। लाहौर में जब उन्नीस सौ उनतीस में यहाँ पे पूर्ण स्वराज का अधिवेशन हुआ था तो उसी में जवाहरलाल नेहरू को क्या किया गया था? अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। चलिए यहाँ पे सातवां सवाल देखिए, कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस सवाल को जो है कई बार पूछा गया है और आगे भी ये सवाल जो है पूछा जाएगा। कहते हैं यहाँ पे कुछ ऐसा सवाल होता है जो अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है, जहाँ पे प्रथम जिस क्वेश्चन में आपको लगेगा वो क्वेश्चन जो है कई बार पूछा जाता है और आगे भी पूछा जाएगा। तो यहाँ पे कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सरोजनी नायडू। कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली प्रथम भारतीय महिला जो है वो सरोजनी नायडू है। और कहाँ पे किया था और कब किया था? तो 1925 के कानपुर अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। ठीक है, सरोजनी नायडू कई बार पूछा भी जाएगा कि सरोजनी नायडू जो है वो कांग्रेस की अध्यक्ष किस अधिवेशन में बनी थी, तो 1925 के कानपुर अधिवेशन में। ठीक है, इतना फैक्ट जो है आपको यहाँ पे याद करके रखना है। चलिए यहाँ पे आठवां सवाल देखते हैं। केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू की? केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू की? काफी इंपॉर्टेंट ये भी सिलेक्ट जीके है। और जैसा कि हम आपको ये बता दें, बार बार बताते हैं कि जो भी इस वीडियो में आप जीके देखते हैं वो सारा का सारा जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट जीके होता है, कोई भी जो है वेस्ट यहाँ पे नहीं होता है। हम वैसा ही जीके आपके लिए यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं या फिर उठाते हैं जो बिल्कुल हर एग्जाम के लिए जो है इम्पोर्टेंट होता है। दूसरी बड़ी बात, आपको यहाँ पे आंसर पे डाउट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हम बिल्कुल जो है जांच पड़ताल करके आपके लिए क्वेश्चन के साथ जो है आंसर परोसते हैं। चलिए यहाँ पे जिस तरीके से आप देखें केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू की, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, ये कई बार पूछा गया है, केसरी नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था, तो बाल गंगाधर तिलक ने। और बाल गंगाधर तिलक को ही लोकमान्य तिलक कहा जाता है, ये भी आप यहाँ पे याद रखिएगा। एक और फैक्ट यहाँ पे समझ लीजिए, बाल गंगाधर तिलक जो है वो दो समाचार पत्र जो है प्रकाशित किए थे, और वो दो समाचार पत्र कौन है, तो एक तो आप यहाँ पे केसरी देख लिए और दूसरा जो है मराठा। मराठा और केसरी नामक समाचार पत्र जो है बाल गंगाधर तिलक ने जो है शुरू किया था। इस क्वेश्चन से एक और फैक्ट आप समझ लीजिए, यहाँ पे कई बार इस क्वेश्चन से इस फैक्ट को पूछा जाता है और प्रतिभागी जो है वहीं पे कंफ्यूज कर जाते हैं। जो केसरी नामक समाचार पत्र है ये जो है मराठी भाषा में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, यहाँ पे आप समझ लीजिए प्रतिभागी जो है यहीं पे कंफ्यूज करते हैं। केसरी नामक समाचार पत्र जो है वो किस भाषा में प्रकाशित किया गया था, तो वो जो है मराठी भाषा में प्रकाशित किया गया था। और कब किया गया था, तो अठारह सौ इक्यासी में। ठीक है, और जो बाल गंगाधर तिलक की दूसरी समाचार पत्रिका थी, यानी कि जो मराठा समाचार पत्र है वो हिंदी में प्रकाशित किया गया था। तो प्रतिभागी जो है मराठा समाचार पत्र का नाम सुनकर वो क्या करते हैं, मराठी भाषा को टिक कर देते हैं, इसलिए वो वहां पे कंफ्यूज करेंगे और एक नंबर जो है मार्किंग कटेगा। इसलिए जो मराठा समाचार पत्र है वो जो है किस में प्रकाशित किया गया था, तो वो हिंदी में प्रकाशित किया गया था, और केसरी को जो है मराठी में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, तो इतना फैक्ट आपको यहाँ से याद रखना है। चलिए नौवां सवाल देखिए, भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पहली प्रेसिडेंसी कौन सी थी?
ये क्वेश्चन शायद आप लोग जानते भी होंगे, इसका जवाब भी जो है आप लोग जानते होंगे। A Madras, B Surat, C Hooghly और डी मछलीपट्टनम। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पहली प्रेसिडेंसी सूरत थी, ठीक है। और यहाँ पे इस क्वेश्चन से कुछ फैक्ट निकल कर आता है जो कि पूछा जाता है, आप वो समझ लीजिए कि ब्रिटिश इंडिया कंपनी द्वारा जो है सूरत में कब खोला गया था। ब्रिटिश इंडिया कंपनी सूरत में कब खोला गया था? तो 11 जनवरी 1613 को, 11 जनवरी 1613 को ब्रिटिश इंडिया कंपनी जो है सूरत में खोला गया था। एक और फैक्ट, और इस फैक्ट को कई बार पूछा जाता है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो 31 दिसंबर 1600 को, ठीक है। इतना फैक्ट जो है आपको यहाँ पे क्या करना है, याद करके रखना है। चलिए यहाँ पे दसवां सवाल देखिए और इस वीडियो का आखिरी सवाल, झंडा सत्याग्रह के लिए किस शहर को जाना जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको जो है एक बार आप समझ लेंगे तो यहाँ पे, और शायद माइंड आप यहाँ पे यूज करेंगे तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होना चाहिए। तो झंडा सत्याग्रह के लिए किस शहर को जाना जाता है? तो उसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि नागपुर। नागपुर शहर को झंडा सत्याग्रह के लिए जाना जाता है। कुछ फैक्ट यहाँ से निकल कर आता है, उस फैक्ट को आप समझ लीजिए। फैक्ट क्या है कि 18 जून 1923 को झंडा दिवस के रूप में मनाने के बाद, कब? 18 जून 1923 को झंडा दिवस के रूप में मनाने के बाद झंडा सत्याग्रह शुरू हुआ, ठीक है। और एक उस क्वेश्चन से सबसे बड़ा फैक्ट कि झंडा सत्याग्रह का नारा क्या है, झंडा सत्याग्रह का नारा क्या है, कई बार पूछा जाता है। तो झंडा सत्याग्रह का जो नारा है वो है नागपुर चलो है। इस क्वेश्चन को पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा। तो एक तो फैक्ट आप याद कर लीजिए, झंडा सत्याग्रह जो है किस शहर को जाना जाता है, तो वह है नागपुर, और झंडा सत्याग्रह का नारा क्या है, तो नागपुर चलो। इस तरीके से ये जो वीडियो है यहीं पे खत्म होता है। और जैसा कि आपको मालूम है कि हर वीडियो में हम दर्शक के लिए एक जो है सवाल देते हैं, यानी कि एक samany gyaan हम आपके लिए देते हैं जो इस वीडियो को देखते हैं। इस वीडियो में हम उस उस क्वेश्चन का जो है जवाब नहीं देते हैं, उसका आंसर आपको क्या करना होता है, वीडियो के नीचे जो है जाकर अपना जवाब पोस्ट करना होता है। तो आपके लिए जो यहाँ पे जीके सेलेक्ट किया गया है वो आप ग्यारहवां यहाँ पे देखिए, भारतीय क्रांति का पिता किसे कहा जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर जो है आपको इस वीडियो के नीचे जाकर क्या कर देना है, पोस्ट कर देना है। तो भारतीय क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? Option A Mahatma Gandhi, B Bal Gangadhar Tilak, C Gopal Krishna Gokhale और डी दादा भाई नौरोजी। इस चारों में से जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उसको जो है आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर क्या कर देना है, पोस्ट कर देना है। और इस तरीके से आज का जो एपिसोड है ये यहीं पे समाप्त होता है। और फिर नेक्स्ट एपिसोड में हम आपसे मिलते हैं नए quiz GK के साथ, जो कि हर quiz GK जो है आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट होगा।